लोगों की समझदारी की वज़े से आईशा टावर में बड़ी आग लगने से बची आग की ये लपतें देखकर आप समझ सकते हैं कि ये आग किसी बड़े और भायानक हाथसे की वज़े बन सकती थी लेकिन कोई बड़ा हाथसा होने से टल गया यह यहां के लोगों की सावधानी की वज़े से हो सका यह आग जोगश्री वेस में स्वी रोड पर आईशा टावर के ग्राउंड फ्लोर पर मौजूद न्यू स्काइवे रेस्टरेंट में लगी थी इस टावर में कई बड़ी बैंक की ब्रैंचेज हैं जिसमें एटीम लगे हुए हैं रात के एक बज़े धुए की बज़े से जब लोगों की नीन टूटी तो लोगों को लगा कि शायद मच्छर से बचाओ के लिए फॉगिंग की जा रही है यह उसी का धुआ है लेकिन फिर्की खोल कर जब बाहर देखा तो धुआ ही धुआ दिखाई दिया तब लोगों को असलिय समझ में आई इसी इमारत में शेकिल शेख भी रहते हैं उन्होंने बताया कि आग की लप्टों को देखकर पूरी इमारत में एक दहशत सी फैल गई थी लेकिन इमारत में लगे फायर सिस्टम की वज़े से आग पर काबू पा लिया गया जबकि फायर ब्रिगेट के आने का इंतजार किया जाता तो किसी बड़े हाथ से सेनकार नहीं किया जा सकता इमारत में काम करने वाले वाचमाइन और दूसरे करमशारियों ने आग पर काबू कर लिया शकील शेख बताते हैं कि वो जब अपने फ्लैट से लिफ्ट से नीचे की तरफ जा रहे थे तो लिफ्ट सभी फ्लोर पर बार बार रुक रही थी इसकी वज़े से उने नीचे तक पहुँचने में करीब आठ मिनट लग गए इस टाओर में करीब नबे फ्लैट से अगर हाथसा होता तो फिर उसमें जानी नुकसान भी हो सकता था लेकिन लोगों की सूजबूज ने इस हाथसे को टाल दिया अगर इस तरह की घटना किसी दूसरी इमारत में घटित होती है तो उन्हें भी इसी तरह की सूजबूज से काम लेना चाहिए ताकि कोई बड़ा हाथसा ना पेश आने पाए आप इतनक्वी प्रेस 9 नियूज मुंबई